नमस्कार मैं हूं मनोग्या लोईवाल स्वागत है आपका एबीपी न्यूस पर नाश्ते पर नेता जी में आज हमारे साथ मध्यप्रदेश के एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने कॉंग्रेस की कमान तब सम्हाली जब करारी हार के बाद पार्टी को सबसे ज्यादा वापस फॉर् दरूरत थी हमारे साथ हैं जीतु पटवारी जो मध्यप्रदेश के कॉंग्रेस के अध्यक्ष है स्वागत है आपका कैसे हैं आप और ये बताईए कि क्या खाते हैं सुबह सुबह जीतु पटवारी क्योंकि आप तो फिटनेस के बहुत ज्यादा कॉंश्यस नेता है मैं प तो इसा होना चीए कि दिन भर आपकी साहता करें तो उस नाते मेरी आदत में है कि ये मुंफली के दाने है ये रोज एक मुठी में खाता हूं ये भिगोए होते हैं और उसके साथ थोड़ा ना दो एक गाजर का जर मेरे रोज रूटीन का एक इससा है और अंडे चुकी प् कुंदर का हिल्दी होता है आपकी ब्लड से संबंदित बातें ये वह बाकि तो आप मेरे से बहतर आपके दर्शक भी जाता जानते हैं तो ये सुबह का होता है ऐसा क्यों हो रहा है कि महागडबंधन की या फिर हमेरे पूरे जो सब चल रहे हैं साथ में इंडिया इंडिया गडबंधन जो अलाइंस मिला है वो देश के सभीधान पर एक तरह से आज प्रेस्चिन लग रहे हैं वेवस्ताओं पर लग रहे हैं स्वाय संस्ताओं पर लगए तो एसे में अलग-अलग पार्टियां एक साथ हुई मोधी जी के अगेंस मोधी जी की विचार ध प्रतिशत इंडिया गडबंधन इस्टेबली से उसकी साइकी चल रही है और हाथ के पंजिक से हैंडल उसका जो स्टेरिंग है वह समला हुआ है ऐसा क्यों होता है कि जितने भी नेता कभी कॉंग्रेस जो छोड़ कर जा रहे हैं वो कहते हैं कि सनातन विरोधी स्टैंड के लिए हमने कॉंग्रेस छोड़ी है नि मैं मानता हूं कि जो विक्ति जो पोलिटिकल कारी करता अगर विचारधारा से अपने आपको अलग करता है तो क्या कहेगा कि मेरे तुम्हें तो अब मेरे ये स्वार थे इसके लिए जाना में तो निबोला कुछ तो बहाने बनाने च उससे प्यार करते हैं उसी को मानते हैं और सविधान इस देश को संगठित रख सकता है उसके बगेर वगेर संसार में इंडिया नंबर 1 नी आ सकता दुनिया में नंबर 1 नी आ सकता तो जब राममंदिर मसला चल रहा था तब राजी जी सरकार में थे सुप्रonnaıld को ताले कि आप जो कोट फैसला देगी वो होगा अगर मंदिर बनाने का देगी तो होगा और कोट के फैसला दिया उस समय देश की सरकार में मोझी जिदे तो नेशिरल जो राजीव जी ने तब काम किया था मोझी जी ने आप किया तो ये तो होगी सभीधान जो बीजेपी ने किया वह अगर राजीव जी की सोच थी और उनका ही कार्या ये बीजेपी सरकार ने किया है तो फिर कॉंग्रेस ने राम मंदिर के कारक्रम में शिरकत क्यों नहीं की? नहीं इसा किस ने कहा को कि कांग्रेस ने आप मैंने कब कहा कि हम तो जाएंगे गए मेरे पचास बयान होंगे हमारे पार्टी के नेता हूं कि कांग्रेस पार्टी कभी भी धार्मिक स्वतनता सबकी है मैं हिंदु धर्म से आता हूं भगवान राम कानुयाई हूं मेरे को अब बीजेपी ये कहें कि आप हम आज के रहे हैं, आप दर्शन करने आप, तो ये तो धार्मिक भावना नहीं हो सकती है, अगर भारती जनता पाइटी ये कहती कि ये मंदीर धार्मिक आस्ताओं के सांसाथ पोलिटिकल भावनी है, तो फिर देश की राष्ट पती थी, उनको आमंत्रित क्यों नहीं किया, क्या कारण था ये पोलिटिकल आयोजन नहीं किया था आपने, तो फिर आपने देश की राष्ट पती सरवच इस्थाने का आदिवासी महला थी, उनसे स्विच को नहीं कराई, बगवान राम की आस्थाओं में कांगरेस पार्टी अपने आपक मैं आप से जानना चाहती हूं, जब राम सब के हैं, तो फिर कॉंगरेस राम बंदिर के कारिकरम को अलग करके क्यों देखती है, या उसमें नहीं जाने से आपको लगता है कि कॉंगरेस को राजलितिक नुकसान हो गया है, हम बीजेपी के कारिकरम में नहीं जाएंगे, बी इसको बुलाए उसके लिए भी सादुवाद, जिसको नी बुलाए उसके लिए भी धन्यवाद, यह विशे नहीं हो सकता है. आपने कहा कि आप क्यों नी गए, हम पहले भी गए थे, आगे भी जाएंगे, जब अशर आएगा, तब जाएंगे. पर बीजेपी कहेगी, कि आज जाना है, कल जाना इस पर, तो मतलब एक तरह से डिक्टेटरशिप है. लेकिन कारेकरम बीजेपी के नहीं था, कारेकरम राम मंदिर ट्रस्ट का था. तो राम मंदिर ट्रस्ट में कौन था? क्योंकि राम मंदिर ट्रस्ट में चंपत राइजी और बाकी सब हैं? वो ने चंपत राइजी? वो विश्व हिंदु परिशत से हैं. आचा, किसने तई किया चंपत राइजी ट्रस्ट के चेर्मेन होंगे? पहले इस से पहले कौन था? वो यह निए इन विश्व पर नहीं जाना चाहता है. बीजेपी ने आयुजन किया अपने लाजनितिक लाप के लिए. हम उनका अधी कारे कर सकते होंगे. मैं इसको किसी परकार का क्रिटिसम नहीं करना चाहता. पर भगवान राम की आस्था और कांग्रेस पार्टि का रिष्टा. जो प्रश्ण है, राम हमारे हैं, राम सब के हैं, हम राम मंदिर जाएंगे, बार बार जाएंगे, सो बार जाएंगे, एक हजार बार जाएंगे, एक लाख लोग जाएंगे. मुझे ये बताए कि क्या कॉंग्रेस में कोई आइडिलोजिकल क्राइसिस हो रहा है कि लोग इतना छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं और समहाल नहीं पा रहे हैं जरूर राजनितिक लाब हमेशा कांग्रेस पार्टी को मिले जरूरी नहीं यही तो लोग तांत्र है राजनितिक लाब दूसरे के हिस्से देश की और पार्टियों के हिस्से भी आ सकता है पर अभी जो दोर है उसमें लोग तांत्रिक की सारी मरियादाएं समापत होने लगी है इसलिए लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं छोटे स्तर पर 23 नेताओं के लिस्ट इंडिया टाइम साफ इंडिया में के लिश्ट छपी है 23 लोगों ने ED और IT की अलग-अलग जाज चेंजेसियों ने उन पर कारवाई की सब बीजेबी में चले गए तो इन पर नजेरिया उनका इस तरीक एका है कि वो बीजेबी जाइन करें तो हम छोड़ दे यह की यही फिनोमा नीचे तगा रहा है यही प्रिदेश में आ रहा है यही जिले में आ रहा है बीजेबी का कंटेंड बनने लगे जिस पर थोटा मोटा अपरादी है जो रहते की टेंडर जिसको देना है उसकी रायल्टी है उसको बचाना है चोरी करवाना है तो आओ बीजेबी में जिसको क्रेशर है क्रेशर की रायल्टी की चोरी करना है आपको जाना है आज आज जब तक वो नेता कॉंगरस मेरेत अम् geschया थेंड इसलिये चले गए शेए आप में का अड़ी का पार किसका तरित कि तरीके से मुझेए अर्यािगा ओल तर्म तरिको चुपा निश्यटा कु कर रहे में जआध और पासा आप सी तरीके से लेते मुझे मुझे ने पता पर मैं आपसे पोछता हूँ कि अबी एक विक्ती है एक हमेले है उसकी पत्नी पर लोकाईप की जहाँ चल रही थी 46 करोगा पर जी वो बीजेपी में चला गया एक भी आदमी ऐसा जिस पर किसी प्रकार की कोई जाशनी चल रही और वो बीजेपी में चला गया हो तो मुझे नाम आप बता दे बीजेपी का फिनोमा ऐसा है कि मोधी जी के शाशन काल में ये नियम बने है एक धारणा बनी परमपरा बनी करप्शन करो क्राइम करो देशद्रो भी करो बीजेपी के नए पांदस नेता पकड़ा गया है अलग-अलग तंकवादी संगठनों से उनके रिष्टे हैं आज भी एकबारों में है वो सब करो पर बीजेपी में रहो तो कोई बात नहीं अगर दूसरे दल में हैं तो फिर आप बीजेपी जाहिन करो यह मैंने फिनोमा आप किसी एक वेट्टी का नाम लेके मुझसे पूछें कि तो मैं जबाब दे दुगा देश से लेके जी लेता कमलनाज जी की बात बनी नहीं क्या बीजेपी में जाने की कि आप डोपने में सफल हो गए यह कालपीन बात है कालपना की बात थी अगर कमलनाज जी को बीजेपी में जाते है तो फिर कांग्रेस से उनका बेटा चुनाव कैसे लड़ता है आज लड़ रहा है जब तक सकसेनाज जी बीजेपी में नहीं गए थे तब तक अच्छे थे कांग्रेस में अब वो चोर और उनके ओपर आरोफ लग गए भी बात आप इसको अगर उस नजेरिये से लेंगे तो मेरे पास सुबह सुबह इसका नेगेटी उत्तर नी है पाजेटी उत्तर है जिस वेक्ति के सांथ वो पेंतालिस साल से थे को छोड़ा इस समय जब सुनाओ चल रहा है जिनने साथ बार सांसक बना दी अनो बार टिगड़ दे दी को छोड़ा कारंबताएं उनने कि भेने इस लिए छोड़ा इसलिए जोरा उनको ही पता निया पाचोली जी जो एक हमारे निता है वो चार बार सांसक केंदरी मंत्री प्रदेश के अधिक सब रहे क्यों छोड़ा उनको ही पता नहीं उनने ये कारण बता है वो कारण जेस्टिफाई नहीं होते हैं वो भाहने दिखते हैं तो नेचरल है कि जब चुनाव विधान सभागे थे उससे पहले सो लोग ऐसे जो पांच-पांच-चारी करता हों के साथ कांग्रेशाइन की फिर भी बीजेपी जीत गए इनके आने जाने से कारी करता के आने जाने पर भरकने पड़ता है ये लालेश से भरे पूरे लोग हैं स्वार्थ के गारण आइडियोलाजी को कब भी आत्मसातनी करते हैं स्वार्थ को सर पे रखते हैं और ऐसे लोग हमारा भला नहीं कर सके तो बीजेपी का भला क्या करेंगे बट बड़ी बात कह रहे हैं क्योंकि बीजेपी दावा कर रही है कि इस महीं ने एक लाग कॉंग्र उन पर राच करना चाहते हैं नेचरल एक दिन सहामने आयगा एसा क्यों गहा जाता है कि कॉंग। विसमें परिवारवाद है बहुत ज्यादा जिसका नुकसान कॉंग्रेस और कार्यकरताओं कर रह हैं कि इसे राजनितिक परिवारवाद से को हाता हूँ? मेरो लिए अनो औ कि जो परिवार वास से आता है तो भी वो जनता के बीच जाता है चुनाव लड़ता है चुनाव जितता है मद्यप्रदेश के मुख्य मंत्री मोहन यादव कहते हैं कि राहूल गांधी बीजेपी के स्टार प्रचारक है जहां जहां गए थे केंपेel करने मद्यप्रदेश में सब जगर बीजेपी को जिता दिया है वो कुछ जंता के चुने वए नेता तो है नहीं वो विधायकों के चुने वए प्रदेश के मुख्यमंत्री उनका संभान है इस बार 29 सीटे हैं मध्यप्रदेश में और सिर्फ एक कॉंग्रस के पास है जीत का क्या अकड़ा रहे कैसे जीत हासिल करेंगे इस समय अभी जैसे भूदी जी पर भरोसा किया है संध जनता ने नेच्रले चाउदा कि वह बातें जो रोजगार की थी, महंगाई की थी, जो काले धन की थी, जो किसानों की इंकम की थी, जो किसानों के MSP की थी, देश का एक ऐसा नेरेटिव था क्यार, नया प्रदानमंत्री हम देश में लाएं, कुछ अलग करके दिखाएगा, कांग्रेस ने साट साल में कुछ निक्या उ हम 10 साल बात कहई खड़े हैं वे रोजगारी में असी प्रतिशत बच्चे वे रोजगारे सारे से इंडेक्स पताते हैं हम असी करोन लोगों को पांच किलो राशन देते हैं गरीवी रेखा में भी हम नंबर बन है करप्शन का जो क्राइम रेट है वो कितना है आप देखो कि जैसा मैंने का 141 लोगों पर ED की पोलिटिकल वर्करों पर नेताओं पर डेरी उसमें से 121 बीजेपी में चले गए तो वो करॉप्शन की धाड़ा है बीजेपी ने जो इलेक्टॉल बॉंडा है उसमें नेच्रल है सबसे जादा क्राइम जिनने किये जिन पर करॉप्शन के च सबसादन देश में असी प्रतिश है सब पार्टी उस ज्यादा हो गए एसा क्यों है कि विजेश में पुरा सुबह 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 मैं सावाल ना थी है नहीं है मैं आप से पूछता हूं क्या कारण है कि एडानी और अभानी जी हमारे दो प्रमु को द्योगपती एश्या के नंबर वन नंबर दो की लड़ा ही चल रही है विश में दो तिन चार पांच लोगों में इनका नाम आता है इन्होंने बीजेश को चंदा ही नहीं दिया एधा संबह है सबसे यादा जो व्यापार वेवसाय है इनका ही कपजा है देश पर भी बीजेश को एक रुप्य नही यह गले उतरती है बार जितनी सेल्क जो फ्राट कंपनिया है जिसकी बात मोदी जी करते थे में को समाप्त कर दूआ भाशन देते थे जोड-जोड से उनने सबने चंदा दिया चार सो पचास करोड रुपे का मोदी जी बता ही नहीं पाई उनके पाईटी नहीं बता पाई क कि यह पेसा आया कहा से उनने का लोग पठक गए और हमने ले लिये यह लिगल जवाब है तो इस तरह का फिनुमा तो देश में नहीं सोचा था अब उल्टे इसके विपरित जो विपस के लोग है जेलो में उन पर केस चल रहा है बीजेपी में जाते है तो जैसा में ने कहा हो जाता है तो आप मुझे यह बताई है कि इस समय वरतमान में उनते सीटों में से कितनी सीटे कॉंग्रेस जीतेगी क्योंकि बीजेपी कह रही है हम छिनवारा भी जीत जाएंगे मेरी स्तिती तो ऐसी है मैं सा सुचता हूं कि जादा ज्यादा सीटे हमारी जिते हैं हमार आ कॉंगरेस अना वर्ट चस्व बरकरार भावाई कि ने अपको लगता है कि छोड़के जा रहे है फिनोमा बनाया जा रहा है आप और प्रिदेश की महांसिक्ता पर लुग छोड़के जाएंगे तो कॉंगे से कॉंगरेस तो बान ने बाद अचुरी जीगे मान लो बसबसे प्रदेनेता थे हमाले मैं मानता हों कि वो जित्ते लोक सभा लड़े तब कर रिजल्ट है साम में भूलना चाहता जित्ते विदान सभा लड़े उसका विजल्ट है साम क्या युवाद बागदोर समालेंगे कांगरेस की आप सो पृतिशा सभा लेंगे इस में में कोई गोर्त हमें मुझे जुम्मेवारी मिली है नहीं और एक इमानदार और नहीं सोच की पार्टी बनाने के जिसमें नहें लोगों को स्थान मिले एस्टी एस्टी ओबीसी का थोड़ा वर्चेस हो बढ़े यह फोकस है और मैं चुकि अभी मुझे दो रही महींने हुआ है तो लोक सभ बने इस पर काम करें फिलाल तो जिन्दगी में चनाओ जीतना बहुत जरूरी होगा क्योंकि वोटर है जो आपकी रिपोर्ट कार्ड बनाएगा है जीतु जी हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया फिलाल कैमरा परसन हमेंद्र और सूरज पांडे के साथ मुझ